नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं लाइव सिटी। सर, आपका LiveCities में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जो लोग पहली और दूसरी लहर में कोरोना के शिकार हो चुके हैं या कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं, वो अब तीसरी लहर में बहुत ज़्यादा डर रहे हैं, जिनको पहले कोविड नहीं हुआ है, तो उनके लिए आप क्या कुछ कहना चाहते हैं?
मैं तो हमेशा ही कह रहा हूँ कि पॉजिटिव माइंडसेट रखिए। खान पान में हमेशा प्रोटीन डाइट, ऐसा डाइट का सेवन न कीजिए जिससे आपका मोटापा बढ़े। कोई प्रोसेस्ड फूड मत खाइए, biscuit, pastry, chowmein, pizza seven बिल्कुल ख़त्म कर दीजिए। विटामिन सी का भरपूर सेवन, हाँ, मौसमी है, संतरा है, ये सब का करते रहिए। अंडा ज़रूर लीजिए, अगर आप नॉन वेज पसंद करते हैं तो अंडा और मीट लीजिए ताकि अंदर की शक्ति आपका डेवलप करे। और मैं बार बार इस बात कहता हूँ कि जो ट्रायड है, यानी मास्क, डिस्टेंसिंग और हाइजीन, इसका कभी भी हल्की सी सावधानी घटेगी तो दुर्घटना घटेगी, आप फंसेंगे और बुरी तरह फंसेंगे, चाहे जो भी वेव आ जाए।
सर, जैसे कुछ लोग जो हैं वो ये मानते हैं कि अगर हम कोविड में दूसरी और पहली लहर में अगर हम कोविड के संक्रमण में आ चुके हैं तो डॉक्टरों का भी कहना है कि उनमें एंटीबॉडी बन जाती है, और अब तो ये भी एक शोध में आया है कि आप एक टीके का जो डोज लेते हैं उसके बराबर आपके शरीर में एंटीबॉडी बन जाती है। तो जो लोग संक्रमित नहीं हुए हैं वो इस कारण और भी ज़्यादा भयभीत है कि हमारे बॉडी में तो एंटीबॉडी है नहीं, तो शायद तीसरी लहर में हम चपेट में आ जाएँ। तो क्या उनको इन इन भ्रामक चीज़ों से या इन तथ्यों पे डरने की ज़रूरत है? और अगर ये बात सही भी है तो क्या उनको ऐसा करना चाहिए कि वो इससे बचे रहें?
और अगर जो जिनको इन्फेक्शन हो चुका है, बिल्कुल सही आपने कहा, उनको तो इम्यूनिटी डेवलप कर गया। वो इम्यूनिटी एक साल पे रह सकता है, दस महीने रह सकता है, मतलब वो साइंटिस्ट मतलब वैज्ञानिकों का मत है, लेकिन आप इम्यून हैं। लेकिन जिनको इन्फेक्शन नहीं हुआ है, जैसे आप हैं, हम हैं, जिनको इन्फेक्शन नहीं हुआ है, उनको तो डरना तो है। तो डरने के लिए आप क्या कीजिएगा, तो पहला काम कीजिए कि टीका लगवाइए। अठारह साल के ऊपर है, ये आपका राष्ट्र धर्म है, इंसानियत का धर्म है, वैश्विक धर्म है, सामाजिक धर्म है कि आप टीका लगवाएं। हर व्यक्ति अगर टीका लगा लेगा, हर्ड इम्यूनिटी डेवलप करेगा, या तो नेचुरल इन्फेक्शन से या टीके के इन्फेक्शन से। तो जब हर्ड इम्यूनिटी डेवलप कर जाएगा तो कोई वेव का कोई असर नहीं होगा। कितना भी तूफान क्यों ना आ जाए, आपके अंदर ऐसा इम्यूनिटी की चट्टान बनी रहेगी अंदर, वो उसको छू के बाहर निकल जाएगा, आपको कोई असर नहीं पड़ेगा।
लेकिन सबसे ज़रूरी यही है कि वो मास्क, डिस्टेंसिंग ए और टीका, तो ये लगवा के रहें। नॉर्मल आदमी को डरने की ज़रूरत ज़रूर है, बशर्ते कि अगर आप ये सब चीज़ का इस्तेमाल न करेंगे। इसलिए मेरी गुजारिश है आपके थ्रू और सब पूरी समाज में गुजारिश है, टीके की सारी भ्रांतियों को ख़त्म करके इस राष्ट्र का हर व्यक्ति जो 18 साल के ऊपर है कोशिश करे कि वो टीका ले ले, ताकि एंटीबॉडी भी डेवलप करे, वो इम्यून रहे और हर्ड इम्यूनिटी के लिए बढ़ाने में उसकी कारगर भूमिका हो।
आपने देखा कि किस तरह से डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ और बहुत अच्छी अच्छी बातें हमसे शेयर की और उन्होंने बताया जो आपके मन में उलझने हैं पोस्ट कोविड सिम्टम्स को लेके या फिर कोरोना में जो अनलॉक की प्रक्रिया चल रही है उसको लेके, उन सारे सवालों के जवाब हमने डॉक्टर से लिए। तो अब ये देखना है कि आप इस प्रक्रिया को कैसे फॉलो करते हैं, डॉक्टर ने जो जो बात बताया आप उसे कैसे मानते हैं। आपको गौर करवाएं कि डॉक्टर ने बार-बार तीन चीज़ों पे बहुत फोकस किया है, वो हम फिर से डॉक्टर से पूछना चाहते हैं कि वो तीन चीज़ें क्या हैं।
कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर में तीन चीज़ों में बता रहा हूँ कि मास्क का प्रयोग, लिबरल मास्क का प्रयोग, दूरी बनाए रखना, हर दो व्यक्ति के बीच में कम से कम छः फीट की दूरी, और तीसरा सैनिटाइजेशन बराबर उसको ध्यान में रखिए, हाथ की सफाई, और सबसे अहम इस समय वैक्सीनेशन, टीका।
बहुत बहुत धन्यवाद सर लाइव सिटी LiveCities के साथ बने रहने के लिए। Thank you so much. अगर आप ये वीडियो YouTube पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। साथ ही साथ आप हमें Twitter पे भी फॉलो कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। हमारे साथ लाइव सिटी में बने रहने के लिए धन्यवाद।